चलिए दोस्तों, जैसे कि हम लोग को पता है कि BPSC 3.0 के लिए हम लोग इकोनॉमिक्स चला रहे हैं। अगर 11th 12th 9th 10th या 6 to 8 में अगर है तो 6 से लेकर 10 तक आपका 40 नंबर पूछता है, ठीक है। लेकिन वहीं आप देखिएगा 11th 12th में तो 80 नंबर का पूछेगा। आप देख सकते हैं 1 से लेकर 30 तक क्वेश्चन हम लोग पार्ट 1 में देख चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे पार्ट 2 में 31 नंबर से। क्वेश्चन बोल रहा है कि इनसाइडर ट्रेडिंग संबंधित है किससे, तो शेयर मार्केट से, यानी कि अब इसका राइट आंसर ई हो जाएगा। उसी तरह आप देखिएगा यहाँ सीज का उद्देश्य क्या होता है दोस्तों, तो सीज का उद्देश्य आप देखिएगा, सीज का मतलब यहाँ दिया गया है कि विशेष आर्थिक क्षेत्र, ठीक है। तो देखिए दिया गया है कि अतिरिक्त रोजगार का अवसरों का चयन, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम सही है। नवीन तकनीकों का प्रयोग, ये भी सही है। उसके बाद देखिएगा अतिरिक्त आपका क्रियाकलाप का सृजन, तो ये भी सही है, यानी कि यहाँ देना चाहिए था उपयुक्त में सभी, ठीक है। अब देखिएगा आपसे अगर कोई पूछ देता है कि सेज का कब से स्टार्टिंग हुआ था, तो 2005 में भारत सरकार ने सेज की शुरुआत किया था, ठीक है। इस चीज़ को याद रखिएगा। उस तरह से आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, 33 नंबर। और 33 नंबर में दिया गया है कि साख पत्र प्रस्तुत करना होता है, तो क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, और आयातकर्ता के द्वारा। 34 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा, क्वेश्चन दे रहा है कि निम्नलिखित वर्षों में से कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1986 में, यानी कि बी हो जाएगा। आज ये 35 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दिया गया है कि गरीबी रेखा मापने के लिए कौन सा तरीका प्रयोग नहीं लाया जाता है, ठीक है, कौन सा तरीका प्रयोग में नहीं लाया जाता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा साक्षरता, बाकी सब लाया जाता है। उसी तरह आप देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में कि राष्ट्रीय कृषि बाजार NAM क्या है, तो आप देख सकते हैं कि ये क्या है, कृषि उपज के लिए राष्ट्रीय मार्केट व्यापार ट्रेड है, ठीक है, यानी कि इसका राइट आंसर 1 हो जाएगा। वहीं आप 37 देखिएगा कि नया पूंजी निर्गम रखा जाता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, और सी में देख सकते हैं प्राथमिक बाजार में। 38 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल किससे संबंधित मामलों को देखता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाता है आपका पर्यावरण संरक्षण और वन संरक्षण, यानी कि पर्यावरण वन को प्रोटेक्ट जो करता है वो मामला देखता है।
39 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि श्रम विभाजन की अवधारणा का समर्थन किसने किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, और देख सकते हैं ए स्मिथ ने। ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं 40 नंबर क्वेश्चन की ओर। 40 नंबर क्वेश्चन में दे दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा जनसंख्या के व्यावसायिक ढांचे की को व्यक्त करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, और सी में दे दिया गया है कि विभिन्न व्यवसायों में कार्यकारी जनसंख्या का वितरण। वहीं 41 नंबर में दिया गया है कि वैश्वीकरण का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों वैश्वीकरण का जो अर्थ होता है कि विश्व अर्थव्यवस्था में समन्वय। वहीं 42 नंबर क्वेश्चन यहाँ से है, आपसे पूछ रहा है कि वैश्वीकरण का मुख्य अंग है कौन सा होता है? तो ये जो होता है 4 होता है। ठीक है, अब देखिएगा 43 नंबर क्वेश्चन, और 43 नंबर क्वेश्चन में दे दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है। ठीक है, तो मुझे तो सब लग रहा है, यानी कि इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। कोको कोला भी है, नोकिया भी है, मोटर्स भी है, फोर्ड करके। ठीक है, वहीं आपसे पूछ रहा है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना। ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि आप सी में देख सकते हैं 1995। ठीक, आ जाइए आप 45 नंबर क्वेश्चन को देखिए। ठीक, यहाँ से दिया गया है कि सर्वप्रथम किस देश में उपभोक्ता अधिकारों की घोषणा हुई है? तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि इसका राइट आंसर USA होता है, यानी कि अमेरिका। ठीक है, अधिकार के जहाँ बात कर देगा तो अमेरिका याद रखिएगा। उसी तरह आपसे 46 नंबर अगर क्वेश्चन पूछता है कि दिया गया है कि भारत में सूचना के अधिकार का अधिनियम पारित हुआ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो सी हो जाएगा, अक्टूबर 2005 में। वहीं देखिएगा 47 नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि किसी वस्तु या सेवा का मूल्य 1 करोड़ रुपया से कम है तो उपभोक्ता शिकायत करेगा। ठीक है, कहाँ करेगा? तो जिला आयोग में, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा 1 करोड़ से, ठीक है, कम होना चाहिए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे दिया गया है 48 नंबर क्वेश्चन, एक अर्थव्यवस्था का सृजन होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इनमें सभी, यानी कि प्राकृतिक संसाधन देखिएगा, भौतिक भी और मानवीय। देखिएगा 49 और 49 में दिया गया है, देख सकते हैं आप कि अर्थव्यवस्थाओं के मुख्य प्रकार है, कौन से प्रकार है? तो 3 प्रकार है, याद रखना है इसको। ठीक, अब 50 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा कि आर्थिक विकास की माप के लिए सबसे उपयुक्त सूचकांक है। ठीक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। और बी में आप देख सकते हैं कि प्रति व्यक्ति आय। ठीक, उसी तरह 51 नंबर क्वेश्चन देखना है आप लोगों को। 51 नंबर क्वेश्चन में देखिएगा कि आर्थिक वृद्धि किससे संबंधित है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। और डी में आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है कि किसी अर्थव्यवस्था में कुछ अवधि तक प्रति व्यक्ति वास्तविक आय को निरंतर वृद्धि। Then उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख सकते हैं यहाँ 52 नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि the general theory of employment interest and money का लेखक कौन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, कीन्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब 53 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देखना है कि डिमांड ड्राफ्ट को क्रॉस क्यों किया जाता है, आखिर क्यों किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, भुगतान बैंक खाते के द्वारा ही किया जा सकता है। 54 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि निम्न में से कौन सा एक आर्थिक वृद्धि का परिचायक है। तो आप इसमें से बता सकते हैं कि कौन सा है। तो देखिएगा कि वास्तविक प्रति व्यक्ति आय में सुस्थिर वृद्धि, यानी कि इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। एक बार आप अच्छे से देख लीजिएगा। 55 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि दिया गया है कि भारत में मुद्रास्फीति को मापा जा सकता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा। वहीं आपसे 56 नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि राजकोषीय घाटा का तात्पर्य क्या होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कुल व्यय माइनस, अब देखिएगा इसमें कौन कौन सा ऐड करके माइनस किया जाता है, तो राजस्व, फिर ऋण के वसूली और बी निवेश वाला, सबको ऐड करके और कुल व्यय से घटा दिया जाता है। राजकोषीय घाटे का तात्पर्य का मतलब उसका मतलब यही होता है। 57 नंबर क्वेश्चन देखिएगा क्या बोल रहा है आपसे, दिया गया है कि अक्टूबर 2013 में भारतीय स्टेट बैंक यानी कि SBI की पहली महिला चेयरमैन बनी थी, कौन आखिर बनी थी? तो देखिएगा डी नंबर अरुंधति भट्टाचार्य। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाता है 58 नंबर, अर्थशास्त्र एक विशुद्ध यथार्थवादी विज्ञान है, ये कथन किसका है, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो ये रॉबिन्स का है। 59 नंबर क्वेश्चन यहाँ से दे दिया गया है कि अर्थशास्त्र यथार्थवादी के साथ साथ आदर्शवादी विज्ञान है, इस विचार के मानने वाले थे कौन आखिर थे? तो देखिएगा मार्शल थे। ठीक, उसी तरह 60 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, 60 नंबर दिया गया है कि अर्थशास्त्र है क्या है, तो देख सकते हैं यथार्थ एवं आदर्शवाद विज्ञान दोनों है। 61 नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा दोस्तों, दिया गया है कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र का संबंध होता है, ठीक है, माइक्रो जिसको इकोनॉमी बोला जाता है उसका मतलब क्या होता है, तो व्यक्तिगत इकाई से मतलब होता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिएगा। यहाँ से 62 नंबर क्वेश्चन दे दिया गया है कि व्यापक अर्थशास्त्र का संबंध होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, बड़े या संपूर्ण से। व्यापक का मतलब बड़ा ही होता है। 13 में लिखा हुआ है कि मार्शल ने प्रस्तुत की है कि क्या किया है मार्शल, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए और सी वाला। तो ए में दिया गया है व्यापक अर्थशास्त्र के व्याख्या और then उसके बाद फॉर्म की संतुलन की व्यवहार मतलब व्याख्या, ये मार्शल ने ही दिए हुए थे। किन्स की व्याख्या क्या था, तो किन्स क्या बोले हुए थे, तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये दिया गया ना कि आय तथा रोजगार की, तो यही व्याख्या किए हुए थे, डिस्क्राइब किए हुए थे। भारतीय अर्थव्यवस्था है, डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, तो आप यहाँ देख सकते हैं इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, विकास नुमुख। ठीक है, 66 नंबर अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि भारत में आय तथा धन का वितरण है, तो इसमें से कौन सा आप ऑप्शन को चूज कीजिएगा, तो असमान आप चूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं 67 में दिया गया है कि भारत में कृषि में श्रम शक्ति का कितना हिस्सा लगा हुआ है, अगर आपसे पूछ दिया जाता है तो क्या बताइएगा, आप देख सकते हैं 48%। 68% में देखिएगा यूएन जनसंख्या कोष रिपोर्ट 2023 के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान अगर पूछता है तो क्या बताइएगा, तो ये प्रथम हो जाएगा। और 69 में देखिएगा कि भारत में जनगणना की जाती है प्रत्येक के कितने वर्ष के बाद, तो दोस्तों आपको पता ही है कि 10 वर्ष के बाद। ठीक, 70 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि 1951 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या थी, तो उस समय जो थी आपका 36 करोड़ थी मात्र। वहीं 71 नंबर आप क्वेश्चन देखिएगा, दिया गया है कि बेरोजगारी वह स्थिति है जब कोई व्यक्ति क्या हो जाएगा इसमें, तो इच्छा और योग्यता होने पर भी काम नहीं मिलता है, तो यानी कि इच्छा है काम करने के लिए, उसके बाद योग्यता भी है लेकिन काम नहीं है, तो उसको बेरोजगारी आप बोल सकते हैं। वहीं आप देखिएगा कि भारत में बेरोजगारी का प्रमुख कारण, ठीक है, सबसे मतलब प्रमुख कारण यहाँ पे बेरोजगारी का हो सकता है जनसंख्या में जो वृद्धि हो रही है उसके वजह से।
73 नंबर क्वेश्चन यहाँ से आप देख सकते हैं, दिया गया है कि भारत में बेरोजगारी का प्रमुख प्रकार है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। एक तो मौसमी भी होता है, अदृश्य भी होता है, शिक्षित भी होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दिया गया है यहाँ से 74 नंबर क्वेश्चन कि भारत के ग्रामीण क्षेत्र में मौसमी बेरोजगारी उत्पन्न होने का प्रमुख कारण क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कृषि की सामयिक प्रकृति। ठीक है, 75 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देख लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है कि बिहारवासियों के जीवन निर्वाह का मुख्य साधन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कृषि, यानी कि सी हो जाएगा। वहीं आपसे पूछ दिया जाए कि बिहार की कुल जनसंख्या का कितना परसेंट भाग कृषि पर आश्रित है, तो आपको बताना है 79%। 77 नंबर क्वेश्चन यहाँ से दे दिया गया है कि बिहार के कुल घरेलू उत्पाद का कितना परसेंट कृषि से प्राप्त है या होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, 21.1%। 78 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देख लेना हम लोग को कि राष्ट्रीय श्रम आयोग के अनुसार कृषि श्रमिक के कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों 78 नंबर का आंसर हो जाएगा एक, यानी कि दो प्रकार के होते हैं। वहीं अगर आपसे पूछ दिया जाए कि ऐसे श्रमिक जिनके पास खेती की अपनी भूमि नहीं होती है उन्हें क्या कहते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, उन्हें बोलते हैं भूमिहीन श्रमिक। 80 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार के जनसंख्या में 2011 की कितनी वृद्धि हुई है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होता है सी, यानी कि 25.7%। देखिएगा 81 नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है कि वैश्वीकरण से लाभान्वित होते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और सी, यानी कि उत्पादक और निर्यात दोनों। देखिएगा यहाँ से 82 नंबर क्वेश्चन क्या दे रहा है, दिया गया है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई है, जो कि हम लोग पहले ही देख चुके हैं 1995। वहीं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है नेक्स्ट है, बोल रहा है कि वैश्वीकरण को प्रभावित करने वाले कारकों में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास। आइए 84 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा, दिया गया निम्नलिखित में कौन सी संस्था वैश्वीकरण के विस्तार में सहायक हुई है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व व्यापार संगठन और विश्व बैंक। 85 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन व्यापार अवरोधक है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ई और बी, यानी कि आयात कर और निर्यात कर। देखिएगा 86 नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है कि उपभोक्ता आंदोलन के प्रवर्तक माने जाते हैं।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि राल्फ नादर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 87 नंबर क्वेश्चन दे दिया गया है कि उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण है। तो कौन सा कारण? तो इनमें से सभी हो जाएगा। सूचना का अभाव भी हो सकता है, वस्तुओं की सीमित आपूर्ति भी हो सकता है, उपभोक्ताओं के अज्ञानता भी हो सकता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यहाँ से 88 नंबर क्वेश्चन हम लोग को देखना है कि उपभोक्ता जागरण के लिए भारत सरकार का सबसे प्रचलित नारा। तो इसमें से सबसे प्रचलित नारा कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा जागो ग्राहक जागो। वहीं देखिएगा 89 नंबर क्वेश्चन कि बड़े पैमाने पर उत्पादित किन वस्तुओं के लिए मानक नियमों का पालन करना आवश्यक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। अब देख सकते हैं बोतल बंद पेय पदार्थ, मसाले, उसके बाद शिशु आहार। चलिए 90 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देख लेते हैं। 90 नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम, तो आप देख सकते हैं 1993 याद रखिएगा। ठीक, 51 नंबर क्वेश्चन देखेंगे यहाँ से कि कौन सा कदम विपरीत भुगतान संतुलन को सुधारता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, अवमूलन। वहीं अगर 92 नंबर देख लिया जाए तो इसमें दिया गया है कि मुद्रास्फीति के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है, यानी कि सही वाला बताना है। ठीक है, तो देख लेते हैं हम लोग कि कौन सा सही है। तो इसमें दिया गया है कि कीमत स्तर में कमी आना, तो ये नहीं होता है। और वहीं देख लिया जाता है कि वृद्धि होना एकदम सही बात है, लोगों की क्रय शक्ति बढ़ जाना ये भी सही है, यानी कि इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। 93 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा, थोक मूल्य सूचकांक WPI का आधार वर्ष है। अगर आपसे पूछ दिया जाता है तो 11-12 याद रखिएगा। ठीक है, अभी भी उसी आधार पे चल रहा है। अब देखिएगा यहाँ से 94 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा अवयव मानव विकास सूचकांक में शामिल नहीं किया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। और सी में देख सकते हैं कि वास्तविक प्रति व्यक्ति विकास दर। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे 95 नंबर क्वेश्चन दे दिया गया है कि भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रधान कारण है। कौन सा कारण है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली। वहीं 96 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, दे दिया गया है यहाँ से कि भारत में कृषि क्षेत्र में व्यापक अदृश्य या छिपी हुई बेरोजगारी का प्रमुख कारण क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कृषि पर जनसंख्या का अधिक बोझ। वहीं देखिएगा 97 नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि कृषि के क्षेत्र में सामान्यतः किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छिपी हुई बेरोजगारी। ठीक है, अब 98 नंबर क्वेश्चन यहाँ से देखेंगे, बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र की लगभग कितने भूमि बाढ़ उन्मुख है? तो 98 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका 70%। वहीं आपसे पूछ लिया जाए कि बिहार के किस क्षेत्र में बाढ़ का प्रकोप अधिक होता है, ठीक, तो आप बताइएगा उत्तर बिहार। वहीं आप देखिएगा 100 नंबर क्वेश्चन कि बिहार में सिंचाई के किस साधन पर किसान को निर्भरता सर्वाधिक है, ठीक, तो 100 का आंसर हो जाएगा कुएं या नलकूप। ठीक है, अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, और उसमें जो हम लोग देखेंगे जितने भी क्वेश्चन हैं उसका लगभग टोटल हम लोग सॉल्यूशन देख लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये सेशन आपको कैसे लगा।